ऑफलाइन एग्जाम होने से इस बार विद्यार्थियों की संख्या घट गई है। आवेदन एक लाख साठ हजार मिले हैं। वहीं डीयू ने परीक्षा संभावित डेडलाइन भी जारी की है।
हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग द्वारा इस बार ऑफलाइन परीक्षा कराने से इनरोल होने वाले परीक्षार्थियों की संख्या आधे के करीब हो गई है। पिछली बार ऑनलाइन एग्जाम के समय यहाँ परीक्षार्थियों की संख्या दो लाख के पार चली गई थी, तो इस बार मात्र एक लाख साठ हजार में रुक गई है। हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग ने परीक्षा को लेकर संभावित डेडलाइन भी जारी कर दी है। इसे लेकर उन्होंने बताया कि सत्र 2022-23 में आयोजित की जाने वाली वार्षिक परीक्षा के लिए लगभग एक लाख साठ हजार आवेदन प्राप्त हुए हैं। पिछली बार इन आवेदकों की संख्या दो लाख से अधिक थी। वहीं विश्वविद्यालय से मिली जानकारी के अनुसार डीयू में वार्षिक परीक्षा के लिए आवेदन लेने की अंतिम तिथि समाप्त भी हो गई है। वहीं विद्यार्थियों की मांग पर यह तिथि 2 जनवरी 2023 तक बढ़ाई भी गई है। इस तिथि तक दो सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ आवेदन लिए जाएंगे। इसके साथ ही परीक्षा की संभावित डेडलाइन भी जारी होगी। विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले सभी नियमित व स्वाध्यायी विद्यार्थियों की प्रायोगिक परीक्षाएं फरवरी माह में आयोजित की जाएगी। इसके लिए सभी परीक्षा केंद्रों को बाह्य परीक्षकों की सूची उपलब्ध कराई जा रही है। ये प्रायोगिक परीक्षाएं संभवतः 1 से 28 फरवरी के बीच कर ली जाएंगी। इसके बाद वार्षिक परीक्षाएं मार्च महीने के दूसरे सप्ताह होली के बाद आयोजित की जाएगी। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए दुर्ग से NASEEM FARUKI की रिपोर्ट।